हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको एक fuel flow meter बनाकर दिखाने वाला हूं, जिसकी मदद से फ्रेंड्स आप फ्यूल की क्वांटिटी को मेज़र कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि हम पेट्रोल डलवाने के लिए पेट्रोल पंप पर जाते हैं तो केवल हम पेट्रोल पंप की डिस्प्ले पर ही पेट्रोल की क्वांटिटी को देख सकते हैं, जिसकी वजह से फ्रेंड्स हमारे साथ स्कैम हो जाता है। इसी समस्या को दूर करने के लिए फ्रेंड्स मैंने ये डिवाइस बनाया है। यदि हम इस डिवाइस को अपने व्हीकल में इंस्टॉल कर लेते हैं तो न केवल हम पेट्रोल पंप की डिस्प्ले पर पेट्रोल की क्वांटिटी को देख पाएंगे, बल्कि हम अपने व्हीकल पर इंस्टॉल इस डिवाइस में भी पेट्रोल की क्वांटिटी को देख पाएंगे, जिससे फ्रेंड्स हम पेट्रोल के स्कैम से बच पाएंगे। फ्रेंड्स, इस प्रोजेक्ट को आप अपने बीटेक में या फिर किसी भी साइंस एग्जीबिशन के लिए आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस प्रोजेक्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक Arduino लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक Lcd डिस्प्ले लेना है और इसको हमको I2C module के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट करना है। और इसके बाद फ्रेंड्स हमको I2C module के साथ चार Jumper wire कनेक्ट करना है। ब्लैक को ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड को VCC के साथ कनेक्ट करना है, ग्रीन को SDA के साथ कनेक्ट करना है और ब्लू को SCL के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ब्लैक Jumper वायर को Arduino के ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड Jumper वायर को हमको Arduino के VCC पिन के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ग्रीन Jumper वायर को Arduino की A4 पिन के साथ कनेक्ट करना है और ब्लू Jumper वायर को हमको Arduino की A5 पिन के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक water flow sensor लेना है और इसके साथ हमको तीन Jumper वायर कनेक्ट करना है। तो ब्लैक को ग्राउंड के साथ, रेड को VCC के साथ और येलो को आउटपुट पिन के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको सेंसर और Arduino के आपस में कनेक्शन करने हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको ब्लैक Jumper वायर को Arduino के ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड Jumper वायर को आपको Arduino के 5 वोल्ट के साथ कनेक्ट करना है और येलो Jumper वायर को आपको Arduino की डिजिटल पिन नंबर 2 के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको Arduino में कोडिंग को अपलोड करना है। इसके लिए हमको ब्लू डेटा केबल को Arduino के साथ कनेक्ट करना है और OTG केबल को अपने एंड्रॉयड मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको प्ले स्टोर से Arduino एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और इसको कुछ इस प्रकार से ओपन करना है। फ्रेंड्स नीचे मैंने कोडिंग की लिंक दी है, सिंपली आपको कोडिंग को कॉपी करना है और स्क्रीन पर आकर पेस्ट कर देना है। इसके साथ ही फ्रेंड्स आपको लिक्विड क्रिस्टल लाइब्रेरी को भी डाउनलोड कर लेना है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस कोड को कंपाइल कर लेना है और जैसे ही फ्रेंड्स कोड कंपाइल हो जाएगा आपको अपलोड बटन पर क्लिक करके इस कोड को Arduino में अपलोड कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक प्लास्टिक का बॉक्स लेना है और सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को कुछ इस प्रकार से बॉक्स के ऊपर फिक्स कर देना है। और इसके बाद हमको एक पाँच वोल्ट के अडाप्टर से इस प्रोजेक्ट को पावर देना है और जैसे ही फ्रेंड्स आप इसको पावर देंगे प्रोजेक्ट ऑन हो जाएगा। अब मैं फ्रेंड्स आपको बताता हूँ किस प्रकार से प्रोजेक्ट काम करने वाला है। तो जैसे ही फ्रेंड्स हम इसके अंदर पेट्रोल या फिर वाटर को कुछ इस प्रकार से डालेंगे तो हमको वाटर की क्वांटिटी डिस्प्ले पर शो होगी, जिससे फ्रेंड्स हम पेट्रोल पंप पर स्कैम होने से बच पाएंगे। फ्रेंड्स यदि आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकेगी।